आपने खुद से एक सवाल पूछा है कि जो लोग दो साल Brahmacharya ka palan करते हैं, तीन साल Brahmacharya ka palan करते हैं, वो ऐसा क्या करते हैं जिसके कारण वो इतने दूर आ पाते हैं और बाकी लोग पीछे रह जाते हैं? कोई कहता है दस दिन Brahmacharya हुआ, कोई कहता है बीस दिन Brahmacharya हुआ। तो दोनों इंसानों में इतना ज़्यादा फासला कैसे है, क्यों है? तो एक इंसान ऐसा है जो पहले महीने में ही Brahmacharya तोड़ देता है और दूसरे वाले का सवाल ही पैदा नहीं होता Brahmacharya तोड़ने का। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो चाहते हैं Brahmacharya ka palan करना लंबे समय तक, लेकिन उनसे हो ही नहीं पाता। बहुत कोशिश करते हैं वो, बहुत हाथ पैर मारते हैं। देखो मेरे भाई, ध्यान से समझना, जब भी आप कोई ऐसी चीज़ देख लेते हो जो आपके मन में उत्तेजना पैदा करती है, तो दो चीज़ें यहाँ पर काम करती है। पहला, सेंसेशन जो आपकी बॉडी में होता है, ठीक है, ये नॉर्मल है, शरीर है, सेंसेशन तो होगा ही होगा। उसके साथ अगर आपका थॉट उसके ऊपर हावी हो जाए, थॉट सेंसेशन के ऊपर हावी होने लगे, तो समझना एक डिजायर तैयार होता है वहीं पर। देखो, जब भी आप वीर्यनाश करने की सोचते हो, वो इसलिए सोचते हो क्योंकि आपने सरेंडर किया है। जो आपको उस वक्त लग रहा है कि यार इससे बढ़िया चीज़ तो मिलेगी ही नहीं वीर्यनाश करने के लिए। एग्जैक्टली यही है पॉइंट मेरे भाई। ये चीज़ें आपको यूट्यूब पर कहीं कोई नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि मैंने ऐसे लोगों के साथ बातचीत की है जो अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं हमारे साथ। और देखना, जो लोग वीर्यनाश करते हैं वो करने से पहले एक बार फिक्स्ड प्लान बना लेते हैं कि इस बार कर लेता हूं, और आगे से डेट भी प्लान कर लेते हैं कि आज मैं कर लेता हूं, अगले महीने से सितंबर से स्टार्ट करूंगा। देखना कुछ लोग ऐसे होंगे जो कमेंट करेंगे, वो बोलेंगे कि भाई अब से नहीं हो पा रहा है मेरे से, तो मैं कोशिश करूंगा सितंबर से चालू करने की। कैलेंडर बदलेंगे, डेट्स बदलेंगे, साल भी बदल जाएगा, लेकिन इंसान नहीं बदल पाता। क्यों? क्योंकि वो कल में जीता है और पास्ट में जीता है। तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था, कुछ लोग दो साल Brahmacharya ka palan करते हैं, कुछ लोग बीस दिन के अंदर सिमट जाते हैं। तो मैं आपको एक प्रैक्टिकल तरीका बताता हूं जिससे कि जो लोग दस दिन पे अटके हैं, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, यही रेंज में घूमते रहते हैं, वो भी चाहें तो एक साल या दो साल आराम से Brahmacharya ka palan कर पाएंगे। तो वीडियो को बढ़ाने से पहले मैं आपको एक बात याद दिला दूं, आज के इस वीडियो के लिए हम एम रखते हैं 2500 लाइक्स के लिए। मुझे पता है आप लोग इसको भी आराम से पार करवा दोगे पिछले बार की तरह। देखो, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अर्ल नाइटिंगेल का नाम सुना होगा। उनकी ये एक बहुत ज़्यादा फेमस चैलेंज है जो है थर्टी डेज चैलेंज को लेकर, ठीक है। तीस दिन का चैलेंज है, आप समझ ही गए होंगे। लेकिन इसमें करना क्या है वो सुनो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम करता है, बहुत कारगर है। प्रैक्टिकल लेवल पर ये काम करेगा और आपको रियल लाइफ में इसका असर पहले दिन से ही दिखना शुरू हो जाएगा। एक कागज़ लें, ठीक है, एक अच्छा सा कागज़ लें, उसमें आप जो भी अचीव करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि हो जाए आपके साथ, चाहे वो पैसा हो या कुछ भी हो, उसको कागज़ पे लिखें, ठीक है।
कि आप अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हो या फिर अच्छा खासा फेम चाहते हो, तरक्की चाहते हो, ठीक है, प्यार चाहते हो लोगों से, रिस्पेक्ट चाहते हो, जो भी चाहते हो आप लिखो, लेकिन आपको स्पेसिफिकली लिखना है। जो भी आप चाहते हो क्लियर होना चाहिए कि आप क्या चाहते हो। पहले तो ये है, आपको 30 दिन तो देने ही पड़ेंगे। 30 दिन के भीतर आप गिव अप नहीं कर सकते। आपको हर दिन पढ़ना पड़ेगा कागज़ में आपने जो भी लिखा था। रात में सोने से पहले आपको पढ़ना होगा उसको, ठीक है। जब आप सुबह उठें तब आप पढ़ें, एक बार दोपहर में पढ़ें, एक बार शाम में पढ़ें। जब आप खुद को इस तरह का चैलेंज दोगे तो लाइफ में एक वैल्यू ऐड होती है, ठीक है। आपकी ज़िंदगी थोड़ी मज़ेदार होगी। और देखो, अगर आप brahmacharya ka palan ऑनेस्टली करना चाहते हो लंबे समय तक, तो आपको अपनी डाइट को लेकर थोड़ा सा कॉन्शियस होना पड़ेगा। तो इस चैनल पर आपको पूरी की पूरी एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहाँ पर मैंने डाइट को लेकर पूरा का पूरा स्टेप बाय स्टेप कवर किया है कि आपको क्या खाना चाहिए brahmacharya में। तो मैंने उस प्लेलिस्ट का लिंक जिसमें मैंने डाइट बताया उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करें और मुझसे brahmacharya की डाइट प्लान वाली वीडियो पर ज़रूर मिलें।